साथ के इसके लावा अटल जी को समर्पित अटल मेडिकल उनिवर्सिटी का सनान्यास किया गया है जो लखनव बर्सों तक अटल जी की कर्म भुवी रहा अटल जी की समसदिय सीट रही हो और वहाँ आकर सिक्षा से जुड़े स्वास्थ से जुड़े समस्थान का सिलान्यास करना जिसको भी अवसर मिलेगा वो जीवन में इसे अपना सवभाग्य मानेगा मेरे लिए भी आजे सवभाग्य की पल है जब अटल जी यहां से सांसत थे तब उन्होंने यहां विकास की अनेग परियोजनाओं पर काम शुरू करवाया था रिंग रोड का काम हो पुराने लखनों में ड्रैनिज सिस्टिम हो यहां के अएरपोर्ट का आधुनी करण हो वाल में के आमबेड कर आवास योजना हो बायोटेक पार्क हो लखनों को नई पहचान देने वाले सैकडों काम अटल जी ने किये थे अब सांसत के तौर पर सिर्मान राजनाज जी इस विरासत को समाल रहे हैं समवार भी रहे हैं साथियो अटल जी कहते थे कि जीवन को तुकडों में नहीं देखा जा सकता है उसको समगरता में देखना होगा ये बात सरकार के लिए भी उतनी ही सत्य है और गुड गवर्नस के लिए भी सूशाशन के लिए भी यही उपयुक्त मानदंड है सूशाशन भी तभी तक संबव नहीं है जब तक हम समस्याओं को संपुनता में समगरता में न सोचेंगे न उसे सुलजाने का प्रयास करेंगे मुझे संतोष है कि योगी जी की सरकार भी समगरता की इस सोच को साकार करने का बर्सक प्रयास कर रही है अटरल मेडिकल युनिवर्सिटी उसी सोच को परिलिक्षित करती है ये इनिवर्सिटी यूपी में मेडिकल की पढ़ाई और उसको समगरता देगी संपुनता देगी और पाठ्यक्रम से लेकर के परिश्चा तक इसमें एक सुत्रता होगी एक रूपता होगी और स्वाभाविक एकात्म भाव होगा मेडिकल कॉलेज हो डेंटल कॉलेज हो परामेडिकल कॉलेज हो नर्सिंग हो चिकित्सा से जुड़े हर कोर्स हर डिग्री को देख कर और इसी की देखरेक में ये विश्वा विद्याले इस सारी व्यवस्ताओं को विदाओं को आगे बढ़ाएगी सरकारी हो अर्दसरकारी हो या नीजी मेडिकल समसान हो सभी की एफिलियेशन इसी युनिवर्सिटी से अब होने वाली है एक समान सैच्छनिक सत्र कैलेंडर लागू होगा परिछाएं तय समय पर होगी पारदर्सी तरीके से होगी इस उनिवर्सिटी के मन्ने से यूपी में मेडिकल की पढ़ाय की क्वालिटी में और भी सुधार आने वाला है